हेलो गुडिबनिंग यह फर्स सेमिस्टर का एक्जाम होने वाला है एले निम्यू का और होप आप लोंका तेयरी कंप्लीट हो गया होगा स्टिल जो नाइंटीन को एक्जाम होने वाले है ग्रूप सी का जिसमें जो लोजी है फॉस सेटिंग में एक्जाम है आपका फॉस से 12 है टाइमिंग तो जो लोजी गुरूप सी में आता है और इसका एक्जाम 19 को है और फॉस सेटिंग में ही है नौ बजए आपका एक्जाम है तो कुछ लास्ट मोमेंट में अब एक दो दिन ही बचा है आपके लिए लास्ट मोमेंट में कुछ कोस्टेंस हैं जिसको आप जाएए उसके लिए आप इसको गेस कोशन भी बोल सकते हैं जो पढ़े हैं यह पूरा पढ़े हैं तो कुछ कुछन में आपको दे रहा हूं जो एम आई सी हैं इस जो भी है वह इन कोश्टेंस को जो देख के जाएंगे ठीक है जो खासकर के एम जेसी वाले जो भी हैं जो आप लास्ट में इस कोश्टन को दे आप पढ़े हूंगे पूरा दो तीन दीनी एक्जाम का बचा हुआ आपका तो आप एक बार रिवाइज करके जाए इस कोश्टन को ठीक है जिसमें कुछ कोश्टन हमने डाला है इसमें है आपका गिविन एकांट आफ लाइफ हिस्ट् आपको लाइफ साइकिल पूरा यह करके जाना है देखके जाना एक बार आप लोग आए होप पढ़े होंगे सब कुछ बस लास्ट मॉमेंट में जो एक रिविजन होता है उसको आप देखके जाए क्योंकि यह प्रॉबेबल कोश्टन हैं जो आपके एक्जाम्स में आ सकते हैं दूसरा है आपका फेसियोला हीपेटिका इसका भी इस्ट्रक्चर लाइफ साइकल और पैथोजेनिसिटी आपको देखके जाना है ठीके तीसरा कुश्टन है आपका यह पोडिफेरा के बारे में अच्छे से पढ़के जाईए ठीके तीन कुश्टन्स है यह अप्टू इसके बारे में अच्छे से पढ़के जाईए क्योंकि सौ टैप भी है लॉइंग टैप भी तो दोनों को धेआर में रखते हुए तो सौ टैप में आपको थ्री कॉश्ट से बनाने है तो आते हैं तीन कुश्टंस यह देखना है चौता कुश्टन है यह फ़लेरियसिस का आ सारे कोशंथ ही एक बार आपको देख के जाना है Water Vascular System Starfish में इका इंटरमाटर को कॉशन है Water Vascular System आप जोड़ देख के जाएए एक कॉशन है आपका Excretory System किस में है एनलेडिस में इसको आप एक बार देख के जाएए तो यह 6 questions है जो आप देखके जाएंगे तो प्रोबैबल है कि आपको इसे questions आने के probability जादा है तो लास्ट मोमेंट का जो रिविजन है हाँ इस सारे questions हमने YouTube पर पढ़ाय हुए है अप जाके देखेंगे तो मिल जाएगा अप प्लेलिस्ट में जाके semester one का थेयरी खुजेंगे तो उसमें मिल जाएगा आपको सबकुछ तो चैनल का नाम भी है डॉक्र दिपकुमार ज्या उसे आप सर्च मारके सारा questions पढ़ाय हुए आप एक एक घंडा में आपका सब खतम हो जाएगा ठीक है तो एक बार अच्छा से जाएंगे जो नोट्स होगा questions को लिखते वक्त ड क्लारिटी के साथ होना चाहिए यह सब question लिखने का कुछ style है छोटा में लिखिए time important है कि 3 गंटा में ही आपको सब कुछ करना है objectives भी रहेंगे सौट टैप्स भी रहेंगे सौट टैप्स के लिए भी मैंने आपको छोटा-छोटा कुछ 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 दे दिया है इसको भी आप एक बार जोड़ देखे जाएंगे जैसे हीमो सिलिक सिलोमिक सिस्टम इन लीच इसको आप जोड़ एक बार दिखिए है इक अवनट डामनट प्रोड़क्शन होता है प्रोड़ोजवा में सेक्ष्वल सेक्ष्वल इसको एक बार देखके जाएंगे नुट्रिशन के देखे किस टाप का नुट्रिशन है इसमें और केनाल सिस्टम इन पॉडिफेरा इसको भी तो यह तीन-चार-पाथ छोटे-छोटे पॉइंट से ज अच्छा हो कल से आप लोग का एक्जाम स्टार्ट हो रहा है अच्छे से दीजिए और कोई कोशन को छोड़के मत आईए अपने पढ़ा है पूरा तो जो भी रिलेटेड है आप उसको लिखके आईए तरीके से गलत मत लिखे जो भी रिलेटेड है उससे आप लिखके आई बेस्ट आफ लग्ट